नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, डिप्लोमा वाले बच्चों से रिलेटेड ये अपडेट है और PCA Form के बारे में है। PCA Form जो एग्ज़ाम फॉर्म होते हैं, जिनकी सप्ली आई हुई होती है, तो उनको जो है एग्ज़ाम फॉर्म भरने होते हैं, तो उसके रिगार्डिंग ये पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन है। वीडियो को लास्ट लास्ट तक ज़रूर देखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, PCA Form की अगर हम बात करें तो PCA Form जो है उसकी Last Date जो है PCA Form भरने की वो 21 जून 2021 तक है। और अगर हम बात करें फ़ीस की तो साढ़े तीन सौ रुपये फ़ीस है उसकी पर स्टूडेंट, इंक्लूडिंग फार्मेसी के बच्चे और रीअपीयर है जिनकी फर्स्ट और सेकंड सेम में। और उसके बाद अगर हम बात करें तो जो फ़ीस है वो सात सौ रुपये है जिनकी एनुअल सिस्टम है, जिनका फर्स्ट ईयर की जिनका एनुअल सिस्टम है उनकी जो है सात सौ रुपये पर स्टूडेंट फ़ीस रखी गई है फार्मेसी वाले बच्चों को छोड़कर। जो नेक्स्ट जो पॉइंट है वो ये है कि अगर आप 21 तारीख तक डिपार्टमेंट इंस्टीट्यूट में अपना PCA Form सबमिट नहीं कर पाते तो पचास रुपये एडिशनल फ़ीस के साथ आप जो है 28 जून 2021 तक अपना फॉर्म डिपार्टमेंट में, इंस्टीट्यूट में, अपने कॉलेज में जमा करवा सकते हैं। जो सबसे मेन पॉइंट है वो मेन पॉइंट ये है कि student can apply in maximum बारह सब्जेक्ट ओनली। मतलब कि अगर आपकी बारह से ज़्यादा सप्ली है तो आप जो है बारह के बारह पेपर ही जो है आप अपने PCA Form में भर सकते हैं। जो आपको लगे कि इसमें तैयारी है तो उन्हीं बारह को आप जो है चूज़ करें। तो दोस्तों, अगर हम फीस कैलकुलेशन की बात करें तो फीस कैलकुलेशन जो है ये बताया गया है एग्जाम्पल देके, जैसे किसी की थी तीन रीपीर है फिफ्थ सेमेस्टर में, दो रीपीर उसकी फोर्थ सेमेस्टर में है, एक रिपीर उसकी सेकंड सेमेस्टर में है, तो उसकी जो है सभी सेमेस्टर के हिसाब से साढ़े तीन सौ साढ़े तीन सौ करके उसकी जो है एक हज़ार पचास उसकी टोटल फीस बन जाएगी। और उसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल देके बताया गया है कि जैसे किसी की ऑल रेगुलर सब्जेक्ट हैं जैसे किसी के, तो उसकी साढ़े तीन सौ रुपये सिक्स सेम के ऑल सब्जेक्ट के हो गए, और तीन रीपीर हैं उसकी जैसे एनुअल पैटर्न में फर्स्ट ईयर की, तो उसके सात सौ हो गए, और दो रीपीर हैं थर्ड सेम में उनके भी साढ़े सात सौ हो गए, एक रीपीर है फोर्थ सेम में तो उसके भी जो है साढ़े सात साढ़े तीन सौ रुपये फ़ीस हो गई। तो ऐसे करके जो टोटल फीस बनेगी वो टोटल फीस आपकी जो है सत्रह सौ पचास रुपये बनेगी। तो दोस्तों, अगर हम बात करें कि कौन-कौन जो है इस बार PCA Form को भर सकता है, तो उसके लिए बताया गया है कि जो भी फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं, फर्स्ट ईयर के बच्चे और fourth and six sem regular के स्टूडेंट जिनका बैच 2018, 19 और 2020 है डिप्लोमा कोर्सेज की। उसके बाद है रीअपीयर के जो भी बच्चे हैं first, second, third, fourth, fifth and six sem के ऑफ डिप्लोमा कोर्सेज जिनका बैच 2015, 16, 17, 18, 19 ओनली वो बच्चे। उसके बाद जो थर्ड पॉइंट है, थर्ड पॉइंट है रेगुलर और रीअपीयर फर्स्ट और second year of diploma in pharmacy course for any batch, किसी भी बैच के रेगुलर और reappear first and second year of diploma in pharmacy course के। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है regular of second, fourth, six sem and reappear of all semester of M S I L. M S I L कोई टर्म है जो डिप्लोमा वाले बच्चों को पता ही होगी। जो नेक्स्ट पॉइंट है second sem regular mecha mechatronics M S M E and first year regular advance diploma tool and die, तो ये वाले बच्चे जो भी हैं ये अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है regular student of semester second of level third, fourth, fifth and reappear of semester first and second of level third, fourth and fifth of D V O C courses. जो D V O C courses जो भी डिप्लोमा वाले बच्चे हैं वो समझ ही गए होंगे। नेक्स्ट जो पॉइंट है regular O regular of second, fourth, sixth and eighth sem student and reappear of first to eighth sem student of part time diploma courses. तो नेक्स्ट जो पॉइंट है eighth point regular and reappear of post diploma in industrial safety. उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है इम्प्रूवमेंट केस। दोस्तों जो पास आउट स्टूडेंट होते हैं जिनके किसी सब्जेक्ट में कम है, जिनकी परसेंटेज कम बनती है, तो वो जो है इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। कोई भी इजी जो उनको सब्जेक्ट लगता है जिसमें वो नंबर ज़्यादा ले सकते हैं अगर उनको लगता है, तो वो भी जो है इम्प्रूवमेंट के फॉर्म जो है इस बार अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी अपडेट। अगर आपका कोई भी दोस्त जो डिप्लोमा कर रहा है और उसको जो है पीसीए फॉर्म जो एग्ज़ाम फॉर्म भरना है तो उसके पास पास ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर सेंड करें, क्योंकि डिटेल वीडियो है। तो दोस्तों ये थी अपडेट। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपके पास जो है समय पर पहुंच पाए। धन्यवाद। जय हिंद।